हिंदी कहानियों के चैनल में आज सुनिए प्रभा लोढ़ा जी की लिखी हुई कहानी, बाबा कहाँ गए। प्रभा लोढ़ा जी मुंबई में कवयित्री और लेखिका के रूप में प्रतिष्ठित हैं। मेरे चैनल में आज आप उनकी कहानी पहली बार सुनेंगे। तो शुरू करते हैं प्रभा लोढ़ा जी की कहानी, बाबा कहाँ गए। आज शरद पूर्णिमा थी, चाँद की चांदनी चारों ओर बिखरी थी। बादलों ने पूनम के चाँद को अपने आगोश में लिया हुआ था। तारों का जाल भी आंख मिचौनी खेल रहा था। सुरेंद्र नाथ जी के घर में अचानक घोर अंधेरा छा गया। बत्ती गुल हो गई थी। केवल दीवार घड़ी की टिक टिक की आवाज़ आ रही थी। वे मोमबत्ती को नहीं ढूंढ पा रहे थे। ये सब काम प्रभावती का था। सुरेंद्र नाथ जी घर की तरफ से बिल्कुल बेफिक्र थे, क्योंकि प्रभावती ने बड़े अच्छी तरह से पूरा घर संभाला हुआ था। वे तो सिर्फ पैसे कमाने में और अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाने में लगे रहे थे। बच्चों की पढ़ाई, समाज में आना जाना, पारिवारिक संबंध, यहाँ तक कि घर के प्रत्येक छोटे बड़े कार्य को प्रभावती बड़ी ही निपुणता से करती थी। जिम्मेदारियां निभाते हुए उनके चेहरे पर कभी थकान नहीं दिखाई दी। हंसमुख स्वभाव के कारण सभी उनको बहुत पसंद करते थे। आज सुरेंद्र नाथ जी को उनकी कमी बहुत महसूस हो रही थी। कुर्सी पर बैठे सुरेंद्र नाथ जी की आंखों के सामने जीवन के सभी पन्ने एक एक कर उलटने लगे थे। उन्नीस साल की सलोनी गहरे बदन वाली प्रभावती को ब्याह कर वो बड़े धूमधाम से अपने घर लाए थे। समय गुजरा और दो पुत्रियां उनके जीवन में रंग भरने आ गई थीं। लड़के की चाहत दोनों को ही न थी। प्रभावती हमेशा कहती थी, लड़के क्या निहाल कर देंगे, पड़ोस में रमाकांत जी अपने इकलौते बेटे से कितने परेशान रहते हैं। कहते हैं सुख की घड़ियां बीतते देर नहीं लगती। समय पंख लगाकर उड़ रहा था। लड़कियां पढ़ लिख कर बड़ी हो चली थीं। सुरेंद्र नाथ के भाई का लड़का शेखर हर रक्षाबंधन पर आकर उनसे राखी बंधवा लेता, वह अक्सर आकर मिलजुल लेता था। आखिरकार माता पिता का फ़र्ज़ पूरा करते हुए उन्होंने लड़कियों का विवाह भी बहुत धूमधाम से करवाया। आजकल जमाई भी तो बेटों जैसे ही होते हैं। वे प्रायः मिलने आ जाते और कोई विशेष काम होता तो कर जाते। प्रभावती की गृहस्थी सुचारू रूप से चल रही थी। वार त्योहार पर बेटियों को देना, फल, मिठाई, कपड़े भेजना वो अपने आप ही कर लेती थी। छोटा सा परिवार बहुत खुशहाल था। सुरेंद्र नाथ जी सुबह दुकान पर चले जाते, रात को जल्दी लौट आते थे। घर आकर वो गरम गरम खाना खाते और फिर टेलीविज़न के सामने बैठ जाते। प्रभावती भी शीघ्रता से काम ख़त्म करती वह उनके साथ बैठ जाती।
एक दिन वो दुकान से लौटे तो देखा प्रभावती चादर ओढ़े सो रही हैं। ऐसा तो आज तक नहीं हुआ। उन्होंने उनका माथा छुआ तो देखा कि माथा तो तप रहा है। प्रभावती ने कहा, शायद सिर में गैस चढ़ गई है, मुझे बहुत बेचैनी हो रही है। सुरेंद्र नाथ जी ने तुरंत अपने दोनों दामाद व शेखर को बुलाया। वहाँ डॉक्टर ने बताया कि उन्हें अटैक आया है। कुछ ही क्षण में वो इस दुनिया को छोड़कर चली गई थी। सुरेंद्र नाथ जी तो जैसे सुन्न रह गए थे। उनकी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। उसके बाद उनसे जैसे कुछ कहते सुनते न बना। जब उन्हें होश आया तब उनके बड़े दामाद उनसे मृत शरीर को अग्नि देने के लिए कह रहे थे। क्रियाकर्म के बाद जब वो घर लौटे तो उनका घर रिश्तेदारों से भरा हुआ था। तीसरे दिन के बाद उनके भाई ने सुरेंद्र नाथ से कहा, तुम शेखर को गोद ले लो, तुम्हारे पास रहेगा, तुम्हें अकेलापन नहीं लगेगा और तुम्हारी दुकान के कामों में वो तुम्हारा हाथ भी बटा देगा। उनकी बेटियों ने देखा कि उनके चाचा जी बाबा से कुछ खुसर पुसर कर रहे हैं। जब उन्हें बात का पता चला तो उनकी बड़ी बेटी बोली, हम लड़कियां क्या मर गई हैं, हम अपने बाबा की देखभाल करेंगी, बाबा छः छः महीने हम दोनों के पास आकर रहेंगे। सुरेंद्र नाथ जी परेशान हो उठे। उन्होंने सभी से शांत भाव से कहा, मेरे लिए इतनी चिंता मत करो, मैं यहीं रहूँगा, आप कोई चिंता ना करें। लेकिन मन ही मन उस लड़की ने सोचा, इसी बहाने मुझे रहने को बड़ा घर मिल जाएगा। अभी तो मैं एक कमरे में रहती हूँ, फिर ये चार कमरे का मकान मिल जाएगा। बड़ी लड़की धीरे से बोली, बाबा आप मकान, दुकान व माँ के गहनों का बंटवारा अपने हाथ से कर दें तो ये अच्छा रहेगा। ये सुनकर सुरेंद्र नाथ जी दंग रह गए थे। उन्होंने बड़ी मेहनत व मुश्किल से ये घर बनाया था, एक एक सामान जोड़ा था, कहाँ कहाँ से वो वो सामान लाए थे, अपने घर को सजाया संवारा था, बच्चों की अच्छी से अच्छी परवरिश की थी। आज बच्चे बंटवारा चाहते हैं, उसे बेचना चाहते हैं। बहुत दुखी मन से वो बोले, इस सब के बारे में मैं बाद में सोचूंगा, अभी इतनी जल्द मैं कोई फैसला नहीं ले सकता हूँ। ब्राह्मण भोज कर सब अपने अपने घर चले गए। अब सुरेंद्र नाथ जी घर में अकेले रहते थे। रोज़ सुबह दुकान पर जाते थे, अपने स्वास्थ्य का पूर्ण ख्याल रखते थे तथा शाम को दोस्तों के साथ समय व्यतीत करते थे। लड़कियों व दामाद का फ़ोन भूले भटके कभी कभी आ जाता था। शेखर भी कभी कभी उनसे मिलने आ जाता था। सुरेंद्र नाथ जी ने महसूस किया कि रिश्तों में अब वो आत्मीयता नहीं थी जो पहले हुआ करती थी। लड़कियों की आवाज़ में अब पहले जैसा स्नेह उन्हें नज़र ही नहीं आता था। कुछ वर्ष बीत गए। अचानक एक दिन बड़ी लड़की को एक लिफाफा कोरियर से मिला। उसने खोलकर देखा तो उसमें दस लाख का चेक था। उसने जब अपनी छोटी बहन को फ़ोन किया तो पता चला कि उसे भी उतनी ही राशि का चेक मिला है।
दोनों बहनें बाबा से मिलने उनके घर पहुंची। उन्होंने देखा कि घर पर बड़ा ताला लगा हुआ था। पूछताछ करने पर उनके पड़ोसी ने बताया कि सुरेंद्र नाथ जी ने अपनी दुकान व मकान महीना भर पहले ही बेच दिया था, अब वो यहाँ से चले गए हैं। ये सुनकर दोनों लड़कियाँ सन्न रह गई थीं और एक दूसरे से ही बोल उठी थीं, बाबा कहाँ गए? अभी आप सुन रहे थे प्रभा लोढ़ा जी की लिखी हुई कहानी बाबा कहाँ गए। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।